तो आज मैं आप सबी को एक hair serum की home remedy बताने वाली हूँ यह hair serum 100% natural ingredients से बना है और इस hair serum से आपके frizzy और damaged hair की problem solve हो जाएगी और यह आपके बालों को shiny, soft और lustrous बनाएगा इस hair serum को बनाना बहुत ही easy है और इसको बनाने के लिए सिर्फ आपको 5 ingredients की ज़रूरत है तो सबसे पहला ingredient जो हमें चाहिए वो है glycerine दूसरा ingredient है aloe vera gel थर्ड ingredient है rose water या गुलाब gel फिर हमें चाहिए नारियल का तेल, अगर आपके पास नारियल का तेल नहीं है तो आप olive oil भी use कर सकते हैं और लास्ली हमें चाहिए vitamin E capsules तो इस hair serum को बनाने के लिए सबसे पहले आप एक का टोरी में दो चमच गुलाब जल ले लीजिए फिर उसमें आदा चमच एलवरा gel डालिए फिर उसमें आदा चमच glycerine अड़ कीजिए फिर उसमें आदा चमच coconut oil या olive oil को डालिए और लास्ट में इस mixture में दो वाइटमिन E capsules का oil निकाल के आड़ कीजिए अब आपको सबी ingredients को अच्छे से mix करना है ताकि एक smooth mixture बन जाए यह cost friendly hair serum है जिसके सारे ingredients आपको easily market में मिल जाएंगे और यह सारे ingredients आपके बालों के लिए बहुत ज़ादा beneficial है और आपके सारे hair problems को solve करते है यह hair serum आपके बालों को friss free तो बनाता ही है उसके साथ साथ यह आपके बालों को shiny, long और lustrous भी बनाता है तो सभी ingredients को अच्छे से mix करने के बाद आपका hair serum ready है और यह कुछ इस तरह दिखेगा अब मैं इस hair serum को इस छोटे container में transfer कर रही हूँ और आप कोई भी added container use कर सकते हैं इस hair serum को store करने के लिए और इस hair serum की shelf life 15-20 दिन है और आपका hair serum ready हो चुका है आप इस hair serum को गीले या सूखे बालों पर अपलाए कर सकते हैं और इस hair serum को लगाने के बाद ही आपके बाल soft, shiny और friss free हो जाएंगे और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो आप इसे like और share करना न भूले और आप मेरे चानल को subscribe भी कर सकते हैं फ्यूचर में बहुत सारी easy और effective home remedies देखने के लिए